आज हम बात करने वाले हैं Importance of Directing पे। तो बच्चों, Directing बिजनेस में क्यों जरूरी है, क्या हो जाएगा अगर हम Directing नहीं करेंगे तो, और Directing करेंगे सर तो हमें इससे क्या फायदा मिलने वाला है, इस बात को हम समझते हैं। तो देखो कहता क्या है कि अगर हम Directing करेंगे तो एक्शन इनिशिएट होगा, यानी हमने प्रीवियस फीचर्स के अंदर भी समझा था कि Directing में क्या करता है, एक डायरेक्टर गाइड करता है किसको, एम्प्लॉइज को, क्या कि भैया क्या करना है और कैसे करना है। देखो मैं तुमको गाइड करूंगा, जैसे क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं मैं तुमको, ठीक है, और Directing पढ़ा रहा हूं सपोज मैं तुमको, मैं तुमको समझाऊंगा जब भी तो जाकर तुम उसको खुद एक्शन में ला पाओगे, जब भी तो तुम उसका रिवीजन कर पाओगे। अगर तुमको आता ही नहीं है, मैंने कोई इंस्ट्रक्शन ही नहीं दिया, मैंने तुमको कुछ समझाया ही नहीं है, तो तुम एक्शन में कैसे आओगे, है ना। तो इसी तरह मैंने प्रीवियस एग्जांपल भी दिया था तुमको कि जैसे कि एक प्रिंसिपल अपने टीचर्स को गाइड करती है कि भैया अपना लेसन प्लान बनाना चालू कर दो, और लेसन प्लान बनाते वक्त ये ये चीजों का ध्यान रखना, ये ये बातें बच्चों के बारे में लिखना है, ये ये आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। तो फिर टीचर उसी अकॉर्डिंग क्या करने लगता है, काम करने लगता है, राइट। तो इसमें क्या करते हैं हम, यहाँ पे डायरेक्टर एम्प्लॉयज को यही बताता है what needs to be done and how to do it, ठीक है। तो Directing से इसलिए एक्शन इनिशिएट होता है, ठीक है सर। नेक्स्ट क्या आता है कि Directing इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स। अब Directing ग्रुप एफर्ट्स को इंटीग्रेट कैसे करने में मदद करता है? देखो सिंपल सी बात है बेटा जी, सपोज करो आपका कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट है, राइट, और आप एक प्रोजेक्ट मैनेजर हो, तो आपका क्या काम है, आपका कंस्ट्रक्शन का जो प्रोजेक्ट है, अगर एक बिल्डिंग बननी है तो आप क्या करोगे, वहां आपके पास आर्किटेक्ट भी होगा, वो भी काम कर रहा होगा, इंजीनियर भी होगा, वो भी काम कर रहा होगा, है ना, और बिल्डर भी होंगे। तो सबने अपना अलग अलग एफर्ट्स लगाया होगा, किस लिए, ताकि बिल्डिंग क्या हो पाए, कंस्ट्रक्ट हो पाए। तो एज एन प्रोजेक्ट मैनेजर आप तीनों के एफर्ट्स को क्या करोगे, इंटीग्रेट करोगे, जोड़ोगे। क्यों जोड़ोगे? ताकि आप ये इंश्योर कर पाओगे कि सभी ने बिल्डिंग बनाने की तरफ अपनी पूरी पूरी मेहनत की है, जो प्लान हमने बनाया था उसके अकॉर्डिंग, राइट। तो Directing या इंटीग्रेट्स एफर्ट्स में क्या कर रहा है बेटा जी, वो यही चेक कर रहा है, यही इंश्योर कर रहा है कि सभी एम्प्लॉय एक कॉमन गोल की तरफ काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जो हमने प्लान बनाया था। यहाँ हमारा प्लान था बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करना, तो जहां पर एम्प्लॉय, यहाँ पर आर्किटेक्ट है, इंजीनियर है, सभी उस बिल्डिंग को बनाने की तरफ काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इस चीज को अपन को चेक करना है। उनके एफर्ट्स को, जो सभी काम कर रहे हैं उनके एफर्ट्स को इकट्ठा करना है, जोड़ना है, ताकि हमारा जो गोल है वो हासिल हो सके।
नेक्स्ट है Directing फैसिलिटेट्स चेंजेस। अब Directing चेंज लाने में, बदलाव लाने में कैसे मदद करता है? सपोज करो आप अपनी कंपनी के अंदर एक नया सॉफ्टवेयर लाना चाहते हो, लगाना चाहते हो, किस लिए? प्रोजेक्ट को मैनेज करने के लिए, ठीक है। अब नया सॉफ्टवेयर है, एम्प्लॉयज को दिक्कत तो हो रही होगी, वो चाहते नहीं होंगे ये इंप्लीमेंट हो जाए, लेकिन जो मैनेजर है, जो डायरेक्टर है, वो क्या कर रहा है बेटा जी, उस सॉफ्टवेयर की सभी को ट्रेनिंग दे रहा है, सभी एम्प्लॉयज को, और उनको गाइड कर रहा है कि भाई टेंशन नहीं लेने का, बड़ा इजी सॉफ्टवेयर है, तुम्हारा काम आसान हो जाएगा, इस तरह से इन सॉफ्टवेयर को यूज करना है। तो वो लोग तैयार हो जाते हैं उस चेंजेस को अपनाने के लिए। तो यहाँ Directing क्या कर रहा है बेटा, चेंजेस को अपनाने के लिए, फैसिलिटेट्स को, चेंजेस को चेंज करने के लिए, इंप्लीमेंट कराने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में बहुत हेल्पफुल होता है, right. Next, brings stability and balance in the organisation. अब Directing स्टेबिलिटी और बैलेंस कैसे लेके आता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इस बात को समझेंगे। देखो ये बहुत सिंपल है, इसमें तीन चीजों की बात आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहला कि अगर जो हमने गोल सेट किया है वो गोल जब भी हासिल हो पाएगा अगर सभी एम्प्लॉइज उस गोल को हासिल करने के लिए सेम प्रोसीजर और सेम स्टैंडर्ड को फॉलो करेंगे तो। अब सेम प्रोसीजर और स्टैंडर्ड क्या है यहाँ पर, उसकी अब हम चर्चा करेंगे। दूसरी बात, सेम प्रोसीजर एंड स्टैंडर्ड को फॉलो करने के साथ साथ अगर आपको कहीं पे भी परेशानी आ रही है एम्प्लॉइज, तो डायरेक्टर या मैनेजर, ये आपका काम है कि उन प्रॉब्लम्स को आप तुरंत से तुरंत रिजॉल्व करेंगे। ठीक है सर। तीसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि सभी एम्प्लॉइज एक साथ मिलकर एक कॉमन गोल की तरफ काम करेंगे। अगर ये तीनों चीज आप करते हो बेटा जी, तो आपका ऑर्गेनाइजेशन स्टेबल चलेगा और बैलेंस रहेगा आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। एक सिनेरियो से समझते हैं हम कि मान लेते हैं बेटा एक रिटेल स्टोर है, उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट है, सेल्स का भी डिपार्टमेंट है, इन्वेंट्री का भी डिपार्टमेंट है, कस्टमर सर्विस का भी डिपार्टमेंट। सेल्स वाले सेल्स पर ध्यान देंगे, इन्वेंट्री वाले माल को लाने पर ध्यान देंगे, कस्टमर सर्विस वाले कस्टमर सर्विस पर ध्यान देंगे। तो स्टोर मैनेजर जो होगा, जो डायरेक्ट करेगा, हर अपने अपने डिपार्टमेंट का जो मैनेजर होगा वो अपने अपने डिपार्टमेंट को गाइड करेगा। क्या गाइड करेगा? सेल्स वाला सेल्स से रिलेटेड गाइड करेगा कि माल कैसे बिकना है, इन्वेंट्री वाला इन्वेंट्री से रिलेटेड गाइड करेगा कि भैया इन्वेंट्री को कैसे मंगाना है, कैसे इसको रैक्स पे रखने हैं, है ना, कैसे इसका रजिस्टर प्रिपेयर करना है अगर कोई माल बिक रहा है तो, जा रहा है तो, है ना। और कस्टमर सर्विस वाला गाइड करेगा कि आपको कस्टमर के जो कंप्लेंट्स है उसको कैसे हैंडल करना है। तो देखो जो गाइडेंस दिया गया हर डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज को, तो सभी एम्प्लॉयज सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे, सेम स्टैंडर्ड फॉलो करेंगे, ताकि सेल्स वाला सभी सेम सेल्स स्ट्रेटेजी फॉलो करे ताकि काम बन पाए। ऐसे कस्टमर सर्विस जो हैंडल कर रहे हैं, कस्टमर की कंप्लेंट जो हैंडल कर रहे हैं, वो सेम तरीके से सभी हैंडल करे ताकि दिक्कत ना हो, कस्टमर सेटिस्फाइड हो, है ना। और जहां पर भी उन लोगों को इश्यूज दिख रहे हैं उस इश्यूज को तुरंत हैंडल करना चाहिए उन लोगों को, ठीक है। और सभी मिलजुल कर अगर कोऑर्डिनेशन की तरह काम करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन स्टेबल रहेगा और एफिशिएंटली मैनेज्ड हो पाएगा, राइट। नेक्स्ट कहता है बेटा कि वो प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने में Directing मदद करता है। अब Directing प्रोडक्टिविटी को कैसे इंक्रीज कर पाएगा? देखो सपोज आप सेल्स मैनेजर हो, तो आपने क्या किया बेटा, सेल्स के लिए टारगेट सेट कर दिया एम्प्लॉयज का कि भैया इस मंथ हमारा 10% से सेल्स तो इंक्रीज होना ही होना चाहिए as compare to previous month. तो अब एम्प्लॉयज के लिए इन्होंने क्या कर दिया, गोल सेट कर दिया। गोल सेट करने के बाद एम्प्लॉयज को ये लोग मोटिवेट भी करेंगे, भैया तुम कर सकते हो, टाइम टू टाइम उनको ट्रेनिंग भी देंगे, जहां भी प्रॉब्लम आ रही होगी उसमें हेल्प भी करेंगे, है ना। तो उन लोगों को रेगुलर फीडबैक देते हुए कि तुमने अच्छा किया है, तुम्हारी ये कमी है, ये सुधार लो, और टाइम टू टाइम मोटिवेट करते हुए जो डायरेक्टर होगा वो मोटिवेट करेगा, तो इससे क्या होगा कि प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। तो Directing में क्या हुआ, डायरेक्टर ने गोल सेट कर दिया, सभी एम्प्लॉयज को मोटिवेट किया और उनको गाइड किया कि वो तरीके से काम करेंगे कि नहीं कर रहे हैं, वो चेक कर रहे हैं, रिसोर्सेज जो भी एफिशिएंटली इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, है ना, डेली काम पर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, डेली सेल्स करने जा रहे हैं या नहीं जा रहे, उन सभी चीजों को इंश्योर कर लेंगे कि रिसोर्सेज एफिशिएंटली यूटिलाइज हुआ या नहीं हुआ। इससे क्या हो रहा है, जब हम उसके ऊपर चेक करेंगे, उनको टारगेट दे दिया, उनको मोटिवेट कर रहे हैं, उनकी कमियों को बता रहे हैं, तो ऑफकोर्स ही बात है उनकी प्रोडक्टिविटी तो इंक्रीज होगी ही होगी। जैसे तुम्हारी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करते हैं बेटा जी तुम्हारे टीचर, जब तुमको पढ़ाया समझाया, तुम्हारे डाउट्स लेते हैं, फिर तुम्हारा टेस्ट लेते हैं, टेस्ट लेने के बाद तुम्हारे जहां जहां गलतियां हैं उन गलतियों को सुधरवाते हैं, है ना, फिर तुमको समझाते हैं, बार बार टेस्ट लेते हैं। इससे क्या हो रहा है, तुम्हारा एफिशिएंसी, तुम्हारा परफॉर्मेंस बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो ये इसलिए प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने में मदद करता है। तो हमने आराम से समझ लिया कि Directing के इंपॉर्टेंस क्या है, इनको प्रैक्टिकली समझ लो बेटा जी, रटने की जरूरत नहीं है। जितने भी मैंने आपको बात समझाई है सभी को आपने देखा होगा, मैंने हिंदी में भी समझाया आपको हर जगह, तो उनको अपनी लैंग्वेज में बनाओ। और एग्जाम्पल मैंने हर के साथ लिखा है, आप ये एग्जाम्पल भी यूज कर सकते हो या अपना कोई भी एग्जाम्पल आप यूज कर सकते हो। अच्छा रहेगा आप एग्जाम्पल यूज करेंगे, कंटेंट लिखो, कंटेंट के नीचे एग्जाम्पल लिखो ताकि आपको फुल मार्क्स मिले। फिर भी कोई अगर डाउट लगेगा आप मुझे WhatsApp करेंगे, जिसके थ्रू मैं आपका डाउट लूंगा। और TELEGRAM चैनल, WhatsApp ग्रुप में आप लोग ऐड हो जाए ताकि आप अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं और आपको मटेरियल वगैरह भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं।